हे गाइज मैंने में इस गॉर्फ चौधरी एंड यूर वाचिंग मिस्टर गॉर्फ तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आप सभी बहुत यहाद अच्छी होंगे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आइटी की फीश के बारे में तो आप सभी में से ज्यादा तर वीडियो में आपको पूरी इन्फरमेशन देने वाला हूं फीश के बारे में तो अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और आप जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं वो मुझे नीचे कमेंट कर दीजे मैं आपके लिए उसी टॉपिक पर वीडियो लेकर आऊंगा अप एक कमेंट भी होगा मैं फिर भी इस टॉपिक पर वीडियो जरूर बना होगा लेकिन आप प्लीज नीचे कमेंट करके जरूर बताना तो गैस इस वीडियो के अंदर मैं आपको I.A.T. का नाम बताऊंगा और उसके साथ साथ आपको उसकी फीच बताऊंगा पर सेमेस्टर वाइस ठीक है ना आपको फीच बताने से पर मैं आपको बता दूँ जो नॉर्मल कॉलेज है उनसे आई इटीज की फीच थोड़ी हाई होती है लेकिन उससे आपको डरने की कोई भी जरूरत नहीं है अगर आपकी family की income इतनी ज्यादा नहीं है आपके father की income या mother की income इतनी ज्यादा नहीं है कि वो इतना fee pay कर पाए तो आपको easily loan approved हो जाएगा ठीक है ना तो fees के बार में तो यह attention करने की बिलकुल भी ज़रूरत है ही नहीं ठीक है क्योंकि वहाँ पे आपका average package भी कितना होता है 12-15 लाग के बीच का होता है आइटी के अंदर आपका जो भी ब्रांच है जो आपका average package होगा वह 12-15 के बीच में होता है ठीक है तो आपको जॉब लग जाती है आराम से जादतर student को बता है कि आईटी में जॉब लगना ज्यादा बड़ी बात नहीं है वहाँ पर जॉब आराम से लग जाती है अगर बच्चा मेहनत करे तो ठीक है और साथ में मैं आपको बता हूँ कि आपको फीज दे कैसा लगेगा कि यार फीज बहुत ज्यादा हाई है लेकिन वह उनके लिए है जो मतलब नहीं पढ़ेंगे जो पढ़ेंगे ना वहाँ पर आपका जाई एडवांस किलेर होना चाहिए ठीक है ना बड़ी बात वह है बड़ी बात यह नहीं कि यहाँ इसकी फीज इतनी हाई है तो आपका अपको बताता हूँ क्या कि इसमें इंक्लूड किया गया है तो इसमें आपको एन्वल इंस भी इंक्लूडिड है कौशन मनी जो की रिफंडेबल होती है वो भी आपका इसमें इंक्लूडिड है कंट्रीबिशन टू सब्सेडी यह भी है एक्जमनीशन फी जिम खना है ती जिम क्हने की फी है कि जो होते हैं जिम काना नाम है तो जिम की एक पास पास रख जाए और बहुत सारी चीज अपको बताद हो IIT की fees, हर साल थोड़ा बहुत increase हो रहा है, क्योंकि हर साल महंगाई बढ़ रही है, तो इसी चेकर में थोड़ी बहुत fees जो है, increase हो रही है, तो ऐसा मत बोलना, कि भीया, आप तो इतनी fees बता रहे हो, लेकिन IIT की fees तो इससे 10 यार जाता है, या इससे 15,000 जाता है, तो guys मैं पह या BCR, या BCR का अंतर होगा, तो आप इतना manage कर लेना, ठीक है न, आप यह मत सूचना कि भीया ने तो इतना बताया तो इतना ही लगना अच्छी है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं, थोड़ी बहुत fees उपर नीचे हो जाती है, उपर ही होगी, नीचे तो नहीं होगी, क्योंकि य यह पर semester wise fees है, और इसमें सारी fees included है, जैसे आपका hostel वागेरा जो भी fees है, सब चीज, सारी चीजे इसमें included है, तो पहले बात करते हैं, IAT खरकपूर की, तो IAT खरकपूर की जो आपकी पर semester की जो fees है, वो 1.16 lakh है, 1.16 lakh, IAT बंबे की 1.15 lakh, IAT कानपूर की 1.13 lakh, IAT मदरास की 1.09 लेक, IAT मदरास की दुबारा मैंने लिग दिया है, 1.09 lakh, IAT डली का है, 1.16 lakh, IAT गवार्टी का है, 1.14 lakh, IAT रूर की का है, 1.09 lakh, तो गैस अब प्लीज इसका screenshot लेके अपने पास रख ले, अब बात करते हैं, IAT इंदौर की, तो इसका है 1.29 lakh, IAT मंडी का है, 1.11 lakh, IAT पलकड क लेक, IAT तुरुपती का है, 1.15 lakh, IAT धनबाद का है, 1.22 lakh, IAT बिलाई का है, 1.16 lakh, IAT गुआ का है, 1.11 lakh, IAT जम्मू का है, 1.16 lakh, IAT धरवात का है, 1.16 lakh, IAT धरवात का है, 1.16 lakh, गाइस यह जो फीच में बता रहो हैं, यह पर समेस्टर हैं, ठीक है, द्वारा मैं आपको बता हैं, जो फीच में बता रहो हैं, पर समेस्टर वाइस हैं, और इसमें काफी सारी चीज़ें included हैं, जो कि मैंने आपको वीडियो के स्टर्टिंग में ही बता दिया था, अब बात करें, IAT भीच यह यह वारानाशी की 1.21 lakh, IAT भुगनेश्वर की 1.13 lakh, IAT गंधी नगर की 1.45 lakh IAT हिद्राबाद की 1.18 lakh, IAT जोधपूर की 1.52 lakh, IAT पतना की 1.10 lakh, IAT रोपर की 1.11 lakh, और IAT गोगा की बात करें, तो इसकी फीच है 1.11 lakh पर सेमेस्टर, IAT जम्मू की द्वारा में बता रहा हैं, आपको 1.16 lakh, IAT तिरुपती की 1.15 lakh, IAT बिलाए की 1.16 lakh, तो गैस मैं आपको सा आपको किसी और कॉलेज की फीच जाननी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, और गैस अगर आपको और भी कोई इनफरमेशन चाहिए, तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो, मैं उसके ओपर भी वीडियो बना के आपको प्रोवाइड कर दूँ तो गाइस चलिए, मैं मिलता हूँ आप से एक अगली वीडियो में